लाइफ में अगर आपके पास कवे भी चॉइस ना हो आपको फ्रीडम न मिले तो उस फ्रीडम को पाने के लिए किस हद तक आप जा सकते हो या सही क्या गलत इसमें क्या डिफरेंस होगा इसी एक थीम को लेकर आज के हमारी मूवी इंसिकरिट ही आती है स्टार्टिंग में तो सब कुछ ठीक लगता है पर बात में स्टोरी के कैरेक्टर्स ये डार्ट टर्न लेते हैं एक अफे लाइफ और डेट का गेम बन जाता है स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करता हूँ अगर आपको वीडियो अच्छ लगता है तो प्लीस लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा अब बिना किस देरी के एक्स्पनेशन स्टार्ट करते हैं मुवी स्टार्ट होने पर हम देखते हैं कि फादर अपनी छोटी बेटी को अपनी सिस्टर के बास छोड़ जाते है उसकी वाइफ की डेथ हो चुकी थी और वो खुद अकेले अपनी बेटी को समाल नहीं सकता था सिस्टर का नाम था मैडम रिक्विन हम इसे पूरी मूवी में मैडम बुलाएंगे ब्रदर कहता है मैं जल्दी आकर मेरी बेटी को लेकर जाओंगा तब तंक इसका खैल रखना अपनी सिस्टर को थोड़े से पैसे उसने दे दिये और कहा कि मैं और भी भेशता रहूंगा ये जो छोटी लड़की थी इसका नाम था तेरेस मैडम को एक बेटा है जिसका नाम है कमील कमील हमेशा बिमार रहता है इनके पास एक्सरा रूम नहीं था तो मैडम तेरेस और कमील को एक ही रूम में सुलाती है तेरेस ना अपने फादर को बहुत मिस किया वो हमेशा सी को देखकर अपने फादर की याद करती थी उसे लगता था कि जल्दी आ जाएंगे पर वो आये ही नहीं बच्पन से लेकर बड़े होने तक तेरेस को कमील का खयाल रखना पड़ा उसके फादर का भी वापस नहीं आए मैडम कहा करती थी मेरे ब्रदर ने कभी भी कोई भी प्रॉमिस कम्प्लीट नहीं किया वो तुमें लेने के लिए भी नहीं आएगा तेरेस बड़ी हो चुकी थी तो अपनी बॉड़ी उसने डिस्कवर किये फिल्ड पर जो वर्कर काम करता था उसे देखकर वो अपने आपको प्लीज करती थी एक दिन जब वो घर पर आई तो कमील बाहर था कमील की तबियत खराब होती है तो मैडम कभी भी उसे बाहर नहीं जाने देदी थी तेरेस कमील से कहती है कि मुझे किस करो कमील इस बात को सही से समझ नहीं पाता उसे गाल पर वो किस करता है तेरेस उसे पता रही थी मुझे इस तरीके से किस नहीं चाहिए तब ही वहाँ मैडम आगे मैडम टेरेस को न्यूज देती है तुम्हारे फादर की डेथ हो चुकी है टेरेस के फादर ने कुछ पैसे छोड़े थे इससे अपनी फाइनाशल सिचुएशन जारा ठीक करेंगे इसके बाद हम देखते हैं कुछ दिन गुजर चुके है आज कमिल बहुत ही खुश था क्योंकि इसे पैरिस में जॉब मिल चुका है वहाँ पर अकॉंटिंगा जॉब वो करेगा अपनी मदर को कह रहा था कि अब हम सब वहाँ मूँ होंगे मैडम पहले मना करती है पर कमिल कहता है आप हमेशा मुझे प्रोटेक करते हो मुझे अब इस घर का कंट्रोल लेना चाहिए अपने बेटे को रिस्पॉंसिबल देखकर मैडम को भी अच्छा लगा मैडम का भी एक सपना था कि उसका एक छोटा सा शॉप हो पैरिस में इस शॉप वो खोलने वाले है मैडम ने का जाने से पहले हम शादी कर लेंगे तेरिस कहती कि किस के शादी मैडम ने कहा कि तुम्हारी और कमील की तेरिस इस पर कुछ भी नहीं बोलती मैडम ने का तुम्हारी मदर का कोई भी अता पता नहीं था तुम्हें एक इलिगल चाइल्ड हो ये वक्त हमारा 1800s का था तो मैडम ने का illegal child को सही से treat नहीं किया जाता मैडम ने terrace को ओफर थी तो उसे thankful होना चाहिए terrace के पास भी और कोई option नहीं था उसे Camille से शादी करनी पड़ी इसके बाद ये directly Paris आ चुके है इनके बास जादा पैसे नहीं थे तो dark rooms वेगरा इन्हें लेने पड़ते है Camille कोई अच्छा नहीं लगा पर फिर भी उसके पास और कोई option नहीं था यहाँ पर terrace को हम बास के frame में देख सकते है यानि क्यों से लग रहा था क्यों जेल में है Camille अपना काम स्टार्ट करता है और दिन बर घर के बाहर ही रहता है तेरेस उसे पूछती है क्या तुम अपने काम से खुश हो Camille कहता है मुझे वो बसंद तो नहीं है वो घूमने के लिए जो चला जाता है वाब और उसे बहुत अच्छा लगता है आज राट टेरेस Camille के साथ इंटिमेंट होना चाहती थी पर Camille कोई भी इंट्रेस नहीं दिखा था नेक सिन में हम देखते है हर चूजडे को मैरम के हैं गैधरिंग होती है सिटी को कुछ ओफिशल उसके पहचान के लोग यह सब गेम्स खेलने के लिए आया करते है आज यहाँ Camille अपने एक फ्रेंड को लेकर आ इसका नाम था Laurent लॉरेंड कमील का बजबन का फ्रेंड है उससे को ओफिस में काम करता है मैडम भी लॉरेंड को देखकर बहुत ही खुश थी यहाँ कितना बड़ा हो चुका है मैडम के सब फ्रेंड में एक पुलिस ओफिसर भी था वो देट बोडिस के बार में बात कर रहा था लॉरेंड एक आर्टिस्ट है तो कहता है कि मैंने देट बोडिस के भी पेंटिंग बनाई है उसे पुछते हैं तुमने ऐसा क्यों किया लॉरेंड ने कहा कि मैं नूड मॉडल्स की पेंटिंग बनाया करता था तेरे से बात सुनकर इंटरस्टेड हो गई वो खहता है एक बार मेरे फादर ने मुझे पकड़ लिया उन्हें शौक लगा और सीडी से नीचे गिर गए थे इसके बाद वो कभी भी घर में पेंटिंग नहीं बनाता लॉरेंड ऐसा आर्टिस्ट है जो अपने आर्ट के लिए कभी भी स्ट्रगल नहीं करेगा उसे लाइफ में चीज़े आसानी से चाहिए लॉरेंड नहीं हाँ सब बाते की उस पूरे टाइम टेरेस उसे देख रही थी लॉरेंड उसे देखते हुए पकड लेता है तो टेरेस को घुटन में सुसोने लग गई कमिल भी लॉरेंड के आर्ट में इंडरस्टेट था तो कहता है मेरी तुम पेंटिंग बनाओ यह जब पेंटिंग बना रहे थे तब लॉरेंड नूड पेंटिंग के बारे में लॉरेंड से पूछता है कमिल ने भी नूड पेंटिंग करने का ट्राइ किया था पर वो नर्वस हो जाता था लॉरेन कहता है कि जब भी मैं किसी मॉडल की पेंटिंग करता हूँ तो उसमें हिपनोटाईज हो जाता हूँ उस मॉडल में और मुझ में एक डिजार क्रेοट हो जाती है मैं एक दिन मॉडल के पास गया उसे टच किया उसके बाद हम इंटिमेट हो गये थे कमिल कहता है कि उसने कुछ कहा नहीं लॉरेंट ने कहा यो फिर से मुझे चाहती थी ये सब बाते सुनकर टेरेस अनकमफ़टेवल होके कमिल की पेंडिंग होने के बाद सब लोग इसे देखते है मैडम को ये पेंडिंग बहुत ही अजीब लगी लाइफ लेस लगी पर फिर भी ये पेंडिंग अच्छी थी सब लॉरेंट से इंप्रेस हो गए कमिल को कुछ काम था तो अब रूम में लॉरेंट और टेरेस से दोनों अकेली थे इन दोनों में पूरे वक्त एक केमिस्टी थी लॉरेंट ने टेरेस से कहा कि अपने कबड़े उतारो टेरेस डर रही थी तो लॉरेंट कहता है हमारे बास बहुत ही कम टाइम है जल्दी से इंटिमेट हो जाते है इसके बाद इनका मिलने का सिलसिला स्टार्ट हो गया एक दिन जूज़े पर कमिल ने फिर से लॉरेंट को अपने घर पर बुलाया रात में जाने से पहले लॉरेंट सुबाई टेरेस के पास आ जाता है इस बार ये टेरेस के बेडरूम में ही थे लॉरेंट को लगता है कि टेरेस का वेडिंग बेड है यहाँ पर इंटिमेट होना गलत होगा टेरेस कहती कि इससे कुछ भी फरक नहीं पड़ता लॉरेंट सप्राइस था जब फर्स टाइम वो टेरेस से मिला था तो बहुत ही डरी हुई थी और उसमें इतना कॉन्फिडंस आया कैसे रात में जब एक गेम खेल रहे थे तो टेरेस की मूज अच्छी थी टेबल पर का एक आदमी कहता है जो लोग शान्द होते है कम बोलते है उन्हीं से हमें डर कर रहना चाहिए पता नहीं कि उनके माइन में क्या जल रहा है मैडम जब नीचे स्टोर समालती थी तो हमेशा टेरेस बहाना बनाती थी उसका सर दुकरा है वो जब बेडरू में आती तो लोरेन आल्रेडी वहा होता ये इंटिमेट हो जाते है ये इसी तरीके से अपना अफेर कंटिनू करते है टेरेस लोरेन से कहती है तुमने मुझे बहुत ही लेट ढूंडा लोरेन कहता है कि ऐसा नहीं है सब कुछ टाइम में ही है टेरेस उसे कहती है फ्लीज मुझे इस सबसे बचा लो एक करा टेरेस अपने बेड़ से उठकर खिटकी में देख रही थी कमिल जग गया तो उससे पुछता है कि क्या कर रही हो टेरेस कहती है कि मैं रिवर का आवाज सुनने की कोशिश कर रही हो बचपन से उसके फादर वापस आएंगे इसलिए सी का आवाज उस सुनती रहती थी आज भी जब वो रिवर का आवाज सुन रही है तो अपना फ्रीडम वो जाती है एक दिन लॉरेंट और टेरेस एक साथ थे टेरेस उससे कहती है फरस टाइम मैं जब तुमसे मिली थी तो मैंने तुम्हें हेट किया था लॉरेंट पुछता है क्या तुम अब भी मुझसे हेट करती हो टेरेस ने कहा कि हाँ क्योंकि मुझे पता है कि तुम मुझे छोड़ कर चले जाओगे लॉरेंट कहता है कि ऐसा कभी भी नहीं होगा आज कल कमिल ज़रा परिशान था टेरेस कुछ खोई-खोई से लगती है वो लॉरेंट से इस बात के बारे में बात करता है वो कहता है कि कमिल मुझे से दूर जा रही है जब वो अपनी विलेज में रहा करते थे तो सब कुछ ठीक था लॉरेंट कहता है सिर्व तुम उससे प्यार करो सब कुछ नॉर्मल हो जाएगा रात में फिर टेरेस कमिल के साथ इंटिमेट हुआ टेरेस इसे सैटिस्वाइड नहीं थी और भी कुछ दिन चले के पर कमिल को अभी भी लगता है कि टेरेस उसे दूर जा रही है उसने डिसाइड किया अब वो फिर से अपने विलेज में चला जाएगा यह बात उसने टेरेस से कई तो टेरेस बहुत ही डिस्टरब हो गए वो गहती है अब हमारी पूरी लाइफ या है तुमने मुझसे इस बारे में डिसकस भी नहीं किया कमिल कहता है घर के सारे डिसीजन में लेता हो मुझे तुमें पुछने की ज़रूरत नहीं एक राज जब टेरेस और लॉरेन मिले तो टेरेस उसे सब कुछ बताती है इन दोनोंने मिलकर प्लान बनाया कमिल को मार डालेंगे लॉरेन कहता है कि एक एकसिडन की तरह लगेगा कोई भी वरी मत करो टेरेस जा रही थी तो उसे बुछता है क्या तू मेरी हो टेरेस कहती कि हाँ उसने भी यही चीज़ उसे बुछी लॉरेन भी इसके लिए हाँ कहता है अगली दिने तीनों मिलकर एक पार्क में आये टेरेस कहती है कि मुझे आसपास पाने की आवाज आ रही है वो बोटिंग करना चाहती थी पर कमिल बहुत ही जादा ठक चुका था वो यही बर लेट कर सो जाता है लॉरेन भी इनके पास बेठा यही पार्क में वो टेरेस को टच करने लग गया अजानक से इनके जान पैजान के लोग यह आ गये पर उन्हेंने कुछ भी देखा नहीं था उन्हें भी बोटिंग करनी थी तो आगे चले गए थोड़ी दिर में कमिल के उठने के बाग यह सारे बोटिंग के ले जाते है टेरेस बोट में आनी रही थी वो अपने ब्लैन को सेकंड गेस कर रही है वो कमिल को मारना नहीं चाहती लॉरेन कहता है मैं तुमसे प्यार करता हूँ इसके बाद टेरेस भी उसके साथ चली गई हम डारेक्ली देखते हैं कि लॉरेन टेरेस को स्विम करता हुआ किनारे तक लेकर आया था इन्होंने प्रिटेंड किया इनकी बोट डूब गई इसमें कमिल की डेथ हो गई ये दोनों मिलकर रोने का प्रिटेंड करते हैं इनके पहचान के सब लोग आसपास ही थे तो उन्हें घर लेकर आये राद बार सब लोग कमिल की बोडी ढूब रहे थे फाइनली बोडी मिली तो लॉरेंड को पहचानने के लिए कहा जाता है उसे बोडी देखकर उल्टी आ गई इसके बाद यूनरल हुआ और कुछ दिन बीत गई एक दिन टेरेस और लॉरेंड ही इंटिमेट हो जाते है मैडम बहुत ही ज़्यादा दुख में थी वो टेरेस से कहती है ऐसा होना नहीं चाहिए था तुमने हमेशा उसका ख्याल रखा है तुम इसे मरने कैसे दे सकती थी उसकी देथ हो गई और तुम बज़ गई ये कैसे पॉसिबल है मैडम की एक फ्रेंड उसे समालती है कहती है कि इसमें किसी का भी फॉल्ट नहीं है अब कमील की देथ को एट मांस हो गए थे और मैडम अब भी कम में थी अपने फ्रेंड के साथ मिलकर फिसे चूजडे नाइडे स्टार्ट करते है मैडम ने कहा किसी को डूबने में कितना टाइम लगता है वहाँ सब लोग उसे समझाने की कोशिश करते है यविस बात को उसे जाने देना चाहिए इसके पीछे कोई भी रीजन नहीं होता मैडम ज़रा गुसा होगे तो सब लोग यहाँ से चले जाते है लॉरेन ने मैडम को साहरा दिया कहा यूँ लोग आपके लिए केर करते है कमील के जाने के बाद लॉरेन इनकी फैमिली का एक बहुती बड़ा पार्ट बन चुका था इतना सारा टाइम हो चुका पर फिर भी टेरिस को रात में डरावने सपने आते है उसे लगता है कि टेरिस उसे नीन में सफोकेट कर रहा है एक्चुली किसी भी आदमी को मारने के बाद उसकी गिल्ट बहुत ही जादा होती है बहुत सारे किलर्स का एक्सपरियंस है इसी की जान लेने के बाद वो डिस्टब हो चुके थे अब यही चीज़ टेरिस एक्सपरियंस कर रही है हर बार उसे कमील की याद आती रहती है वो आज कल खुश नहीं रह सकती है एक दिन लॉरेन टेरिस से मिलने के लिए आया उसके साथ इंटिमेट होना चाता था टेरिस कहती है कि अब भी मुझे कमील के डराओने सपने आ रही है यही चीज लॉरेन भी अपने खुद के लिए एक्सपरियंस करता है वो भी बहुत ही डिस्टब हो चुका है चेंज हो गये थे टेरिस को शक जाता है इसायद लॉरेन उसके पैसों के लिए उसके साथ है लॉरेन टेरिस से कहता है इस सब लोग के सामने तुम न टक करो इस टेरिस के तुमें बहुत याद आती है मीडम के फ्रेंडेंच ने नोटिस किया एक दिन जब वे मिले तो सब मिलकर मैडम को समझाते है कि टेरेस की अब शादी कर देनी चाहिए वो बहुत ही दुखी है मैडम कहती कि किस के साथ वो शादी करेगी वो कहते है कि लॉरेंट के साथ किसी स्टेंजर के साथ शादी करने से अच्छा वो कमिल के फ्रेंच से ही शादी करे यह सारी इस बात को मान गए तेरेस और लॉरेंट यह अलग रूम में थे तेरेस कहती है तुम किसी और के साथ थे मैं उसका सेट तुम पर स्मेल कर सकती हूँ लॉरेंट कहता है कि एक थी पर मैंने उसके साथ break up कर लिया है मैं नीन में ही तुम्हारा ही नाम लेता रहता हूँ सब लोग इनके पास है और कहा यह तुम दोनों को शादी करनी चाहिए यह दोनों भी मान जाते है इन दोनों की शादी के बाद मैडम ने अपनी will change की है मैडम की डेत के बाद उसके सारे पेसे टेरेस और लॉरेंट को मिलेंगे वेडिंग नाइट पर लॉरेंट कहता है कि आज वही रात है जिसका हम बहुत दिनों से वेट कर रहे थे टेरेस लॉरेंट से बुछती है कमील की डेत कैसी हुई थी क्या उसने struggle किया था लॉरेंट कहता है कि तुम भी वहा थी क्या तुमने देखा नहीं टेरेस ने कहा मैंने मेरी आग बन कर ली थी लॉरेंट कहता है मैंने शान्दी से उसे पानी में डाल दिया था टेरेस उस पर चीड गई कहती है कमील ने बहुत struggle किया था तुम्हें उसे नहीं मारना चाहिए था लॉरेंट कहता है तुम भी तुवही जाती थी कमील को मारने के बाद इन दोनों की life hell बन चुकी है इसके बाद कुछ time गुजर गया टेरेस लॉरेंट और मैडम एक दिन पार्क में गए हुए थे मैडम कभी भी शौक से उबरी नहीं आज कल वो बहुत सारी stories बताती है अब भी वो बताना स्टार्ट करती है तो लॉरेंट इससे पक चुका था इस बार स्टोरी बताते हुए मैडम को कमील दिखा इस शौक की वज़े से उसे अटेक आया इसके बाद वो पैरलाइस हो चुकी थी और कुछ भी बात नहीं कर सकती थी अब इन दोनों को मिलकर इसका खैल रखना पड़ता है एक दिन लॉरेंट जब मैडम को उठा कर लेकर जा रहा था तो उसे आईट आई कि वो उपर से उसे फेक देखा पर टेरेस ने उसे कहा पैसो के लिए तुम्हें हम दोनों की सिगनेचर लगेगी यानि कि टेरेस मैडम को बचा लेती है इनके मैरेज में भी आप प्रॉल्लम चल रहे थे लॉरेन को टेरेस का बनाय हुआ खाना अच्छा नहीं लगता आज कर लॉरेन भी हमेशा ड्रिंग करता रहता है एक दिन मैडम के सामने इन दोनों की फाइट हो गई टेरेस लॉरेन को एकमिल को मारने का दोशी मानती है लॉरेन जोर से चिला कर टेरेस से गहता है हम दोनों ने मिलकर उसे मारा ये सब बात मैडम ने सुनी और वो बहुत ज़्यादा रिस्टब हो गई थी वो सब सुनने के बाद बहुत रोती है एक दिन चुज़डे पर मैडम से मिलने के लिए उसके सब फ्रेंड्स आय हुए थे वो टेवल पर अपने हाथ से कुस लिखने की कोशिश कर रही थी वो बहुत राय करती है उसने टेरेस और लॉरेन का नाम लिखा वो आगे लिख पाती कि इन दोनों ने मिलकर कमिल को मार डाला पर वो बहुत ही इजॉस्टेट हो चुकी थी उसके फ्रेंड्स को भी ये बात समझ मिने आई एक दिन मैडम शॉप में थी तो उसे पेन और इंग दिखी वो इसे लिखने की कोशिश करती है पर उसकी इंग नीचे गिर गई थोड़ी दिर में जब टेरेस मैडम के पास आई तो मैडम अपनी स्टीक्स से टेरस को मारना जाती थी टेरस कहती की ट्राय करो मार डालो तुमने ही मेरी जिंदगी बरबात की है तुम्हारी वज़े से मुझे जबरदस्ती कमिल के साथ शादी करनी पड़ी टेरेस आजकल बहुत ही डिस्टरब थी तो बार में जाकर ड्रिंग भी करने लग जाती है वो लॉरेन के साथ आजकल इंटिमेट नहीं होना चाहती अगले दिन जाकर लॉरेन ने पॉईजन बाय कर गर लाया वो मैडम और टेरेस इन दोनों को मार डालने वाला था लास्ट सीन में हमने देखा कि मैडम की इंग नीचे गिर गई थी अगले दिन जब उसकी फ्रेंट उसे मिलने के लिए आई तो मैडम ने फ्लोर उपर लिखा हुआ है ये टेरेस और लॉरेन ने मिलकर कमील को मार डाला ये देखकर उसकी फ्रेंट भाग जाती है वो हेल्प मागने के लिए वहाँ से भाग गए टेरेस और लॉरेन ने जब देखा तो मैडम को मारने के लिए उसे नदी के पास लेकर आए ये प्रिटेंड करने वाले थे कि नगदी के पास ये पिक्निक के लिया आए और मैडम की डेथ होके इनकी पास की वाइन में लॉयरे ने पॉईजन मिला दिया तेरेस के हाथ में भी चाको था इन दोनों ने एक दूसरे का प्लैन नोटिस किया ये डिसाइड करते हैं कि मिलकर सुसाइड कर लेंगे पॉईजन से डेथ होना ये ज़रा इजी है दोनों ने मिलकर सुसाइड कर ली मैडम को ढूंटे होए उसके फ्रेंड्स आके उन्होंने उसे बचा लिया इसी तरीके से इस मुवी के एक ट्राइजिक एंडिंग हो जाती है टेरेस और लॉरेन ने एक साथ रहने के लिए कमिर की जान ले ली मर्डर की गिल्ड ये खुछ सहन नहीं कर पाए इनका जीना हराम हो गया था किसे को मार कर ये अच्छी लाइब जी नहीं सकते यही आज का वीडियो हम खतम करते है अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज इसे लाइक कर दीजे बहुत सारी मुवीज लेकर आत रहता हो तो प्लीज चानल सब्स्राइब कर दीजेगा हम फिर से मिलेंगे और एक निमुवी के साथ तब दिखले थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिये